कोरोना महामारी की दस्तक के साथ ही पूरे देश में तालाबंदी कर दी गई और स्कूल, कॉलेज, शैक्षणिक संस्थाएं, ऑफिस सभी चीज़ें बंद हो गई। लोगों को घर से काम करने की सलाह दी गई, वहीं बच्चों की बोर्ड परीक्षाएं भी स्थगित कर दी गई थी। लेकिन फिर धीरे धीरे सामान्य होती स्थिति के साथ अनलॉक के फेज़ शुरू हुए, जिसमें धीरे धीरे छूट दी जाने लगी और इसी बीच स्कूल खोलने की कोशिश भी की गई। केंद्र सरकार ने सभी राज्यों को अपने अपने स्तर पर फैसला लेकर स्कूल खोलने की अनुमति दे दी। इसके चलते आंध्र प्रदेश सरकार ने 2 नवंबर से नवीं और दसवीं के छात्रों के लिए स्कूल खोल दिए। लेकिन शायद किसी को नहीं पता था कि स्कूल खोलना गलत होगा और इसके गंभीर परिणाम सामने आएंगे। ऐसा ही कुछ देखने को मिला और स्कूल खुलने के बाद पिछले तीन दिनों में राज्य में दो सौ बासठ छात्र और 160 शिक्षक covid-19 पॉजिटिव हो चुके हैं। हालांकि शिक्षा विभाग के मुताबिक ये आंकड़े सामान्य हैं और उन्होंने 2 नवंबर से नवीं और दसवीं के छात्रों को स्कूल बुलाना शुरू किया था। 4 नवंबर को करीब तीन दशमलव तिरानवे लाख छात्र स्कूल आए थे, जबकि इन दोनों क्लास में छात्रों की संख्या नौ दशमलव पचहत्तर लाख है। इनमें से दो सौ बासठ ही पॉजिटिव मिले हैं। इन आंकड़ों को देखते हुए शिक्षा विभाग के अधिकारियों का कहना है कि कोई चिंताजनक बात नहीं है, क्योंकि ये आंकड़ा स्कूल आ रहे छात्रों की संख्या का शून्य दशमलव एक प्रतिशत भी नहीं है। वहीं उनके मुताबिक स्कूलों में coronavirus गाइडलाइन का पूरी तरीके से पालन किया जा रहा है। एक क्लासरूम में पंद्रह या सोलह छात्र ही बैठाए जा रहे हैं और उन्हें भी उचित दूरी पर बैठाया जा रहा है। वहीं इसी कड़ी में अगर शिक्षकों की बात की जाए तो राज्य शिक्षा विभाग के मुताबिक उनके यहाँ एक दशमलव ग्यारह लाख शिक्षक हैं, जिनमें से निन्यानवे हज़ार शिक्षक चार नवंबर को स्कूल पढ़ाने पहुंचे थे। उनमें से एक सौ साठ शिक्षक coronavirus पॉजिटिव पाए गए हैं। जितने शिक्षक हैं और जो पॉजिटिव आए हैं उसके हिसाब से यह आंकड़ा भी बहुत कम है। वहीं राज्य शिक्षा विभाग का कहना है कि छात्र और शिक्षक दोनों का स्वास्थ्य उनके लिए मायने रखता है और इसी वजह से सारे फैसले सोच समझ कर लिए जा रहे हैं। छात्र छात्राओं के माता पिता में अब भी coronavirus को लेकर डर है और यही वजह है कि अब भी चालीस प्रतिशत छात्र ही स्कूल आ रहे हैं। राज्य शिक्षा विभाग के मुताबिक भले ही आंकड़े के हिसाब से शिक्षक और छात्रों का coronavirus पॉजिटिव पाया जाना कम है, लेकिन चाहे शिक्षक का परिवार हो या छात्रों के परिवारजन, उनके लिए ये एक चिंतित कर देने वाला विषय है। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।